नमस्कार और वालकूम अभुनंदर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने अस्ट्रोयोगी हिंदी यूट्यूब चानल पे 9 अगस्ट 2023 जाने बिजनस में आज कैसे मिलेगा मुनाफा हेल्थ का कैसे रखे ध्यान करियर में क्या कहते हैं सितारे और क्या होगी लफ पार्टनर से मुलाकात इस तरह के हर सवार के जवाब के लिए इस वीडियो को एंटर देखिए अब बात करते हैं आज के पंचांग के बारे में 9 अगस्ट 2023 दिन बुद्धवार आज का पंचांग विक्रम समथ 2080 हिंदू पंचांग के अनुसार सावन मास है कृष्न पक्ष है वर्शारितु है आज नवमी तिथी सुब चार बचकर 11 मिनिट तक रहेगी इसके बाद तश्मी तिथी लग जाएगी नक्षत्र आज कृतिका नक्षत्र राद 2 बचकर 29 मिनिट तक रहेगा इसके बाद रोहीनी नक्षत्र लग जाएगा आज बनने वाला योग वृद्धी योग दुपहर 3 बचकर 41 मिनिट तक रहेगा इसके बाद रुवयोग लग जाएगा आज चंद्रमा मेश राशी में सुबह 7 पर होगा आज चंद्र दे राद 12 बचकर 15 मिनिट तक होगा आज अभी जीत महुरत कोई भी नहीं है आज राहु काल दुपहर 12 बचकर 26 मिनिट से शुरू होकर दुपहर 2 बचकर 6 मिनिट तक रहेगा मेश राशी के जातक वरिशब राशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आज आज आपको अपनी जीवन में कई नए अफसर मिल सकते हैं आपको अपनी दैनिक दिंचरिया से हटकर कुछ नया काम करना चाहिए आज आज आप जीवन में सकारात मक्ता ला सकते हैं आप वो काम भी कर सकते हैं जो आपको सबसे जादा प्रेरित करता है किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं आप अपने आवश्यक कारियों को आज कर सकते हैं अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की आज आपको दावेदार होने और उतावला होने के बीच अंतर समझने की जरूरत है आज आप उतावले पन पर तुले हुए हो सकते हैं अपनी प्रतिक्रिया संभल कर करें आपकी दावेदारी जहां एक और आपको आपकी इच्छित वस्तु दिला सकती है वहीं आपका उतावला पन उससे आपको दूल भी कर सकता है हुश्यारी से चुनाव करें अब बात करते हैं आपके करियर की यदि आप किसी भी प्रकार की रक्षा सेवा में जाना चाहते हैं तो आज का दिन इस प्रकार के आवेदन के लिए श्रेष्ट है आज के दिन की गई शुरुआत आपको सही सफलता का मार्ग दिखाएगी अब बात करते हैं आपके आर्थिक स्थिती की आपको आज लगेगा कि पिछले दिनों आपकी जो आर्थिक नुकसान हुए हैं आप आज उसकी कुछ भरपाई कर पाएंगे अचानक आई किसी रकम से आपका बैंक बालन्स भी दुरुस्त रहेगा अब बात करते हैं आपके हेल्थ की आज आपके लिए अच्छा होगा कि आप कोई वहन ना चलाएं खासकर अगर आप उपर से खुले हुए वहन चलाते हैं कार में बैठते समय सीट बेल्ट का प्रयोग जरूर करें सुभा 10 बजे से 11-15 का समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा हरा आज के लिए आपका लखी कलर रहेगा थांक यू अब जानते हैं व्रिशिब राशी का आज का राशिफल चंद्रमा खाव रशिब राशी में प्रवेश से आप आज मन की शांती की स्थिती में रहेंगे और ये आपको हर प्रकार के कारे को व्यवस्थित दृष्टिकून के साथ करने की अनुमती देगा आप समय पर अपनी सीमा को पूरा करने में सक्षम रहेंगे इसलिए इसे लेकर चिंता ना करें कारोबारियों के लिए ये गोचर फायदेमन साबित होगा लंबित सौधों को दुपहर तक पूरा किया जाना जरूरी है यदि आप कोई नया उध्यम या परियूजना बनाने की शिरुवात करने की यूजना बना रहे हैं तो ये एक सकारात्मक समय है आपको इससे सकारात्मक परिणाम मिलेंगे अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की आज आपको चोटे-चोटे मुद्दों को लेकर अपने पार्टनर के साथ जगड़ों का सामना करना पड़ सकता है आप पार्टनर को दिये गए वादों को पूरा करने में अपने को समर्थ पाएंगे जो और भी जादा मन मुटाव का कारण बन जाएगा अनेक मामलों में कुछ सामाजिक समस्याएं भी दिन को चुनाती पूर्ण बना सकती है अब बात करते हैं आपके करियर की निजिशेत्र में आज उन्नती का माहौल दिखाई देगा यदि आप अपने काम से बाहर आना चाहते हैं तो आज के दिन कोई अच्छी खबर वह आर्थिक लाब की बात हो सकती है आज आपको महसूस होगा कि आपको कुछ विक्तिया परिशानियों से निजात मिल गई है कहीं से अचानक आए हुए धन के कारण आप राहत में हसूस करेंगे आपको अपने धन को लेकर चल्दबाजी में निर्ने नहीं लेने चाहिए अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की कैसा रहने वाला हेल्थ की मामले में आपका दिन किसी भी वाहन को आज चलाते वक्त आपको बहुत साफधानी बरत नहीं है आज आपको सड़क दुरगटना में चोट भी लग सकती है पैदल और वाहन चलाते समय आपको बहुत सतर्क रहने की ज़रूरत है महत्वपूर्ण मामलों में आपके लिए 4 बज़े से 6 बज़ेकर समय अच्छा दिखाई देता है अस्ट्रोयोगी जोतिश्यों के अनसार हरा रंग आपके लिए आज लखी रहेगा थैंक यू ये वादो को भी ज़न में दे सकते हैं हाला कि अभी भी अपने करियर को आगे ले जाने के लिए आपको बहुत महनत करनी होगी, इसके लिए आप कुछ नई तक्नीक भी सीख सकते हैं, आपकी रचनात मक्ताव वा अनुभव आपको अपने विवसाइक लक्षियों को प्राप्त करने में मदद करेंगे, अपने आज का दिन बस आप ही का है, अब बात करते हैं आपके हेल्थ की, आज आपको खुद पर जादा ध्यान देने की आवशक्ता है, आज आपकी दुर्भटना हो सकती है, जिससे शरीर के उपर के हिस्से में या सर में चोट आ सकती है, ध्यान रहे कोई भी वाहन चलाते समय सतर रहे हैं, आज बहतर परिणाम पाने के लिए 10 बज़े से 11 बज़े का समय उप्योक्त है, इस समय पर आप अपने ज़रूरी कार्यक कर सकते हैं, नीला रंग आज आपके लिए लगी रहेगा, थैंक यू अब देखते हैं करक राशी के लिए क्या कहता है आज का राशी फल, प्रिय करक राशी वाले जातक आपकी राशी में आज चंद्रमा चलायमान स्थिती में है, चंद्रमा की गती शील स्थिती की वज़े से आप आज असहच और विचलित महसूस कर सकते हैं, हाला कि इस स्थ सकारात्मक्ता को केंद्रित करें, पूरी तरह शांत रहें और अपने संकल्पों के बारे में सोचें, एस्ट्रो योगी जोतिश्यों का सुझाव है कि इस दिन को अपने लिए अधिक खुशाल और लाबदायक बनाएं, अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ की, आप नहीं और अच्छी सोच के कारण अपने साथी का ध्यान अपनी तरफ केंद्रित कर पाएंगे आज, आप इसमें जो भी बदलाव आए हैं उसके कारण आपका साथी बहुत खुश रहेगा आपके साथ, आपकी सकरात्मक्त सोच भविश्य में आपके रिष्टों को और अध किसी अंजान स्तोत्र से आपको धन की प्राप्ती होगी, रुपे पैसे से जुड़े लेन देन पर आपके विकल्प खुले रखें, क्योंकि किसी भी स्तोत्र से आपको धन की प्राप्ती हो सकती है, महनत करते रहें, आप कान खुले रखें, सितारे आपके पक्ष में हैं, अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की, इस बार आपको खयाल रखना होगा कि किसी भी आग या बिजली की यंत्रू का इस्तमाल करते हुए कोई अन्होनी ना हो जाए, वरना कोई दुरगतना या चोट लग सकती है, आज आपको electronic चीजें यूज करते वक्त भी ध्यान रखना चा अब देखते हैं क्या कहता है, सिंग राशी का आज का राशी फल, आज आपका धार में जुकाव हो सकता है, वरिशव राशी में चंद्रमा का गोचर आपको मानसिक शान्ती दिला सकता है, जीवन की तीव रगती से दूर और चीजों को अपने लिए परिप्रेक्ष्य में रखने का आज अच्छा समय है, विश्वास बनाए रखे चाहे आपकी परिस्तिती कैसी भी हो, अपने दिन प्रति दिन की दिन चर्या से हट कर आराम कर सकते हैं, सोचें कि आप अपने सपनों को कैसे प्राप्त करना चाहते हैं, अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की, आज आपको अपने आप में जहांकने का अफसर मिलेगा, अपने संपून विकास के लिए कुछ अच्छे निर्ने लेने होंगे, इसलिए अपने साथी को अपनी भावनाओं से अवगत कराएं, ये निश्यत कर लें कि आपका साथी भी वैसा ही महसूस करता है, जैसा कि आप अब बात करते हैं आपकी करियर की, आज आप शेक्षिनिक वैसाई की उननती के अफसरों को अपनी और खुलते हुए देखेंगे, ये आप अपने काम को बदलना चाहते हैं, तो पहले विकल्प की अच्छे से पड़ताल कर लें, अब बात करते हैं आपकी आर्थिक सिती की आज अचानक कहीं से धन की प्रापती हो सकते हैं, इसलिए आपका बजट सुधर जाएगा, बैंक अकाउंट भी सुधरते हुए दिख रहा है, शेर बजार से कोई बड़ी रकम या कोई बड़ा फाइदा आपको मिलते हुए दिख रहा है, जिसका आपको कोई उमीद भी न ना करें, जिसमें की आपको बहुत हैवी काम करना है, क्योंकि आज आपको सामधानी बरतनी होगी, आस्रो योगी जोतिशी के अनुसार, और इंज रंग आपके लिए बहुत लखी रहेगा, शाम पांच से छे का समय आपके लिए लखी माना जाता है, थांक यू अब बात करते हैं कन्या राशी वालों की, बहुत बहुत स्वाधत है आपका कन्या राशी के जातक, आज आपको प्यार मिलने की संभावना है, आस्रो योगी के जोतिश्यों की भविश्यवानी की अनुसार, क्योंकि चंद्रमावरे शिभराशी में स्थित है, इसलिए पा अमंचस से पूर्ण वातावरन देखेंगे, इस समय का सद उपयोग करें क्योंकि ऐसे श्यान आपको हर दिन नहीं मिलेंगे, इस दिन का उपयोग अपने प्रियजनों के करीब आने के अफसर के रूप में करें, अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की, दिल की गहराईय अपने साथी की भावनाओं को समझने का प्रियास करें, जिससे आप दोनों और नजदीक आ सकें, आपको चाहिए कि आप अपने साथी की भावनाओं को समझने का प्रियास करें, वह एक दूसरे को समझें, जिससे की आपस में प्रेम बढ़ें, अब बात करते हैं आपकी कर यह आपको पहले किये समझदारी पुर्वक किसी निवेश का नतीजा भी हो सकता है, इसलिए आज आए पैसे को भविश्य में अच्छे से यूज कैसे करना है, भविश्य के लिए कैसे यूज करना है, यह आपको टै करना है, आज किसी व्यापारिक संपत्ती में निवेश करत तो ये आपके लिए बहुत अच्छा थाबित होगा अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की आज आपको रोड पर चलते समय बहुत सावधानी बरतनी चाहिए तारे संकेत कर रहे हैं अगर आपका किसी यात्रा पर जाने का मन बन गया है तो उसे टाल दें अगर हो सके तो कोशिश करें कि आप किसी वाहन के पीछे ना चलें बाद में पश्चाताप करने से अच्छा होगा कि पहले ही सावधानी बढ़ती जाए इस दिन के लिए शुब रंग लाल है शुब मोरत नौ बचे से दस बचे के बीच का है तो आपके जो भी महत्वपूर्ण कारे हैं वो आप चंतन शील बन सकते हैं उन सवालों का समाधान आपके भीतर देखें जो लंबे समय से आपको परिशान कर रहे हैं फिलाल काम से ब्रेक लें और कोशिश करें कि इसके बारे में ना सोचें अपने बेचैन मन को आराम देने और शांत करने के लिए आज का प्रयोग करें आस्टरोयोगी जोतिशी आपको विचारों को एकटा करने और जमीन से जुड़े रहने के लिए ध्यान और आध्यारतमित्ता पर फोकस करने को कहते हैं ये आपको अपने जीवन को उदेशित रखने की भी अनुमती देगा जिससे आप बहुत बहुत बहुतर महसूस अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की आपकी प्रेम भरी जिंदगी का आज सफलतम दिन हैं आपके द्वारा की गई कोशिशें आपके प्यार को मजबूत करती दिखाई देंगी ये ना केवल आपकी आपसी समझदारी बढ़ाएंगी बलकि खुशनुमा प्यार भरी ज चेत्रों में काम करते हैं तो आज का दिन आपके लिए प्रगती के मार्ग खोलेगा सभी के साथ अच्छे संबंद रखना आपके लिए फाइदेमंद होगा आपको कार्यालय में अपना अच्छा व्यवहार रखना होगा अब बात करते हैं आपकी आर्थिक स्थितिकी आर् उपे पैसे के लिहाज से जब समय अच्छा ही है तो उधार चुकार कर्ज मुक्त होने की कोशिश करें कुल मिलाकर आर्थिक लाब से भरा हुआ दिन है आज अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की ध्यान रहे आज कुछ भी काम करते समय ना परवाही ना बरते नहीं तो आपको चोट लग सकती है ऐसा समय चल रहा है जिसमें कोई धुरगटना होने की संभावना है बैतर होगा कि आप सावधानी बढ़ते ताकि आप खुद को चोट लगने से बचा सकें ध्यान रहे कि आप जो भी काम करें बेहत सावधानी से करें आपके लिए आज लखी समय छे बज अब बात करते हैं व्रिशिक राशी की प्रिय व्रिशिक राशी के जातक चंद्रमा के व्रिशिक राशी में होने से आपके लिए विशेश रेग्रेशन होने के संभावना है इससे आपको आशरे नहीं होना चाहिए आकिरकार आप इसके लायक है आस्ट्रयोगी जोतिश्य केनुसार, आपके workplace से आपकी प्रशंसा होगी, आपको सम्मान मिलेगा, आपको कोई पुरुसकार या नौकरी में प्रोमोशन भी मिल सकता है, इसका स्वागत करें और इसे अपने भविश्य के कदमों के लिए एक, आप light house बनाएं, अपने लिए आप एक positivity create करें, क्योंकि ये साथी के साथ भलपूर मनोरंजन करेंगे, फल्स रूप ना केवल आपका स्वास्त अच्छा रहेगा, बलकि आपका relationship भी बहुत अच्छा होता हुआ दिख रहा है, आज के दिल का पूरा लाब आपको उठाना चाहिए, अब बात करते हैं आपके career की, यदि आपका swim का व्य संकेत हैं, आज का दिन आपके लिए भागेशाली है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप अपनी जमी जमाई नौकरी छोड़ दें, अब बात करते हैं आपकी health की, आज के दिन आपको बहुती सावधानी से रहना होगा, क्योंकि कोई अन्होनी हो सकती है, शरीर के उपर इससे अच्छा है, पहले से ही सावधानी बढ़ते हैं, आपके लिए शाम पांच से छे का समय महत्वपून दिखाई दे रहा है, हरा रंग आपके लिए आज लखी रहेगा, थाइंक यू अगली राशी धनुराशी बहुत बहुत स्वागत है आपका धनुराशी के जातकों, धनुराशी, वृष्यब राशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आप बहुत प्रभावित महसूस करते हैं, आप दोविधा में पढ़ सकते हैं आज, आप अस्मण्जस की स्थिती में अगर आपको अपनी समस्या का समाधान करना मुश्किल लगता है, तो आप अपने दोस्तों और परिवार का सुझाव ले सकते हैं, उनकी मदद ले सकते हैं, जीवन में आपको चुनौती पूल स्थिती से उबरने में ये चीज मदद करेगी, अब बात करते हैं आपकी लव ल बल्कि भविश्य में भी मार्क सुगम हो जाएगा, आपको सावधानी पुर्वक व्यभार करना होगा, कटू शब्दों से अपने रिष्टों में खटास ना आने दे, सदेव ध्यान रखें कि सच्चाई, इमानदारी और प्यार ही आपसी रिष्टों की डोर को मजबूत क करता है, यदि आप बैंक या वित्य शेत्र में काम करते हैं, तब आज का दिन कोई अच्छी खबर आपके लिए ला सकता है, आज आप अपने लक्षियों को पूरा कर पाएंगे, अपने अधिकारी को आज आप इंप्रेस कर पाएंगे, इसलिए सर्वश्रेष्ट प्रदर देना आज आपके लिए जरूरी है, क्योंकि आज आपके उच्छ अधिकारी आपके उपर बारीक नजर रखे हुए हैं, अब बात करते हैं आपकी आर्थिक स्थिते की, आपको आज किसी ऐसी जगा से धन प्राप्ती होगी, जहां से आपने उमीद भी नहीं की थी, ये किस सौगात के रूप में हो सकती हैं, या फिर कोई आपको अपना उत्तर धिकारी भी बना सकता है, आपकी आंदनी के स्तोत्र से हट कर आपको आज पाइदा होगा, पैसों से आज आपको लाब होगा, समझे कि कोई बड़ा बोनस मिल गया है आपको, लेकिन इस रकम को जादा स से जादा बचातर रखने की कोशिश करें, फिर लंबे समय तक इसकी खुशी बनी रहीगी, अब बात कर लेते हैं आपकी हेल्थ की, साबधान रहें, ये वो समय चल रहा है जिसमें आपके साथ कोई दुरगटना घट सकती है, वाहन चलाते समय और नुकीले यंत्रों का इस अपना मन, अपने कार्य पे केंद्रित होकर करें, आस्ट्रो योगी जोतिशी के अनुसार सुभग ग्यारा से दुपहर साड़े बारा का समय आपके लिए लखी होगा, लाल आज आपके लिए लखी कलर रहेगा, थैंक यू अब बारी है मकर राशी वालों की बहुत बहुत स्वागत है आपका मकर राशी के जातक हूँ, व्रश्व राशी में चंदमा का गोचर आपको किसी मित्र के साथ हुई गलत फेमी को दूर करा सकता है, आप उत्सा और जोर्श से भरपूर हो सकते हैं, आप काम पर कुछ अत बारे करने की शमता, आपकी द्रड़ता और आपके सभी लक्षय को पूरा करने की आपकी शमता आपके आसपास के लोगों को विशेश रूप से अधिकारियों को प्रभावित कर सकती हैं, अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की, आशा है कि आप आज किसी के प्यार में टूब सकते हैं, आज का दन प्यार मौबबत के लिए बहुत अच्छा है, आप अपनी भावनाओं को साती के समक्ष अभी व्यक्त करें तो आप पाएंगे कि सामने वाले का भी वही हाल है, अपनी भावनाओं को व्यक्त करने से ना हिच किचाएं, अब बात करते हैं आपक करने की कोशिश करें, अब बात करते हैं आपके अर्थिक स्थितिकी, आज आपके सामान या व्यवसाय या वेतन के अलावा कहीं और से भी धन की प्राप्ती दिख रही है, जिसकी आपको कोई उमीद भी नहीं थी, इससे आपको बेहत खुशी मिलेगी, क्योंकि आपने ये किसी भी लापरवाही के कानर कोई घटना घट सकती है, इसलिए सामधानी बरते हैं आज, आज आपको ध्यान देना होगा कि आपको बेहत सामधानी बरतनी है कि कोई धुरगटना ना घटे, आपके लापरवाही से कोई प्रॉब्लम आपको आज हो सकती है, चोट लग सकती ह समय आपको लापरवाही नहीं करनी है आज आपको जादा सावधान रहने की आवश्कता है एस्ट्रो योगी जो तिश्यों के अनुसार लाल रंग आपके लिए आज लखी माना जाता है शाम चार बज़े से पहले का जो समय है वो आपके लिए महत्वकून है तो अपने चोभी इंपोर्टन्ट कारे आपने सोच रखे हैं वो शाम को चार बज़े से पहले आपको कर लेने चाहिए थांक यू अब बात करते हैं कुम्राशी की प्रेय कुम्राशी के जातकों आज का दिन शुरू हो सकता है किसी निराशा के साथ चंद्रमा की स्थिति ये सुनिश्चित करेगी कि ये किसी अच्छी खबर के साथ या अच्छी तरह से समाप्थ हो आश्रयोगी चोतिश्यों का सुझाव है कि आज आपको धहरे और द्रड संकल्प की परिक्षा देनी होगी इसलिए इसे सब कुछ संभाल कर रखें और आप हस्मु प्रवया बनाए रखें ये नी संदे आपके आसपास के सभी लोगों को प्रभावित करेगा और आपके रास्ते में आने वाली बाधाएं और मुश इसे की आपका रुमैंस बरकरार रहेगा ये खुशियां आपसे रिष्टों को मजबूत बनाएंगी और भविश्य को उच्वल करेंगी अब बात करते हैं आपके करियर की व्यापारिक प्रभंदकों के लिए आज का दिन शुप है आपको कंपनी में एक उच्छ पद आप मिलने वाला है आपको सही सेहत के लिए काम पर तनाव नहीं लेना चाहिए और सही कदम उठाने चाहिए अब बात करते हैं आपके आर्थिक स्थिते की अगर आप व्यफसाएं में हैं तो आपको कुछ ऐसे इनाम मिलने वाले हैं जिनके बारे में आपने सोचा भी नही अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की आज किसी भी तरह की दुरगटना से आपको बचकर रहना चाहिए किसी भारी समान को उठाते रखते वक्त आपको ध्यान रखना चाहिए चिकने फर्ष पे चलते वक्त आपको सामधान रहना चाहिए आज किसी भी तरह की लापरवाही न अब बात कर लेते हैं आखरी राशी मीन राशी की बहुत-बहुत स्वागत है आपका मीन राशी के जातक हो व्रशिव राशी में चंद्रमा के गोचर के कारण आपको सभी कार्यों में निडर बनाना होगा अपने आपको आपके लिए अच्छा समय साबित होगा आज आपको दूसरों के साथ अपने वेवार में थोड़ा सक्त होना पड़ सकता है इसके बारे में बहुत अधिक चिन्ता ना करे आप अपनी समस्याओं का डट कर सामना करें अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की आज आओ अप अपने जीवन साथी के साथ अत्वा होने वाले पारिपन को कैमरे में क्याद करने का समय है जिससे भविश्य में आपको बहुत खुशी मिलेगी और आपकी यही जो important पल है यही जो प्यारे से moments है इनको याद करके खुश होंगे अब बात करते हैं आपके करियर की आज का दिन व्यवसाईयों के लिए श्रेश्ट है क्योंकि कि वे अपने प्रतियोगियों से बहतर स्थिती में रहेंगे आज के दिन कुछ आर्थिक लाव मिलने की संभावना है लेकिन ध्यान ना दिये जाने पर विहानी में भी वदल सकते हैं पार्ट ताइम काम कर रहे कर्मचारियों के लिए भी यह व्यस्तता का समय हो सकता है पाने वाला भागिशाली व्यक्ति आप ही हो इसके लिए आप उनका शुक्र बुजार बनिये अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की अगर आपका वजन बढ़ रहा है तो उसे कम करने के बारे में आज आज आपको सोचना चाहिए यह एक रात में तो होगा नहीं लेकिन इसके बज़े से ग्यारा बज़े के बीच का समय आपके लिए लखी रहेगा जो भी आपके जरूरी इंपॉर्टेंट काम है वो आप इस समय पर शेडूल करिए वो सक्सेस्फुल रहेंगे थांक्यू सो माच यह राशिफल चंद्रमांकर है और नक्षत्र की घड़ना पर आधार है और इसके साथ हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले और आप एस्ट्रयोगी लाइव सेशन में आप मुफ्त कंसल्टेशन ले सकते हैं तो जल्दी से डाउनलोड कर लिचे एस्ट्रयोगी आप या फिर लॉग इन कर लिचे एस्ट्रयोगी.com पर कल फ क्रोश टेशन वेस्ट्रयोगी लाप वेस्टिश में वीचे लॉगट है ऊज़ हैं और झाते हैं तो जल्दीं ले गएव परूगें लेगान स경 caucusे में लेव वेशन लेशन लेशन के लॉटेशन के लुब हैं लेवें लेदार लेवानके